हेलो स्टूडेंट, कैसे हो सभी? आशा करूँगा सभी ठीक ठाक होंगे भी। आज हमारा Haryana CET की तरफ से Practice Set नंबर 29 है। अगर पिछले Practice Set नहीं देखें तो उनके लिंक आपको वीडियो डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर मिल जाएंगे, या फिर चैनल के ऊपर प्लेलिस्ट बना के दे रखी है, एक बार जाकर चेक कर लें भी। सारे के सारे क्वेश्चन एग्जाम कॉर्नर से बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होंगे। तो क्लास को शुरू करते हैं। आज का हमारा फर्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है अभी, रेफ्रिजरेटर के अंदर कौन सी गैस प्रयोग के अंदर लाई जाती है? रेफ्रिजरेटर के अंदर कौन सी गैस प्रयोग के अंदर लाई जाती है? फ्रियोन गैस भी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, एनएसजी के द्वारा पहली बार international aviation security seminar Haryana के किस जिले के अंदर आयोजित किया गया था? ऑप्शन नंबर ए गुरुग्राम जिले के अंदर भी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सी नदी है वो भूमध्य रेखा को दो बार पार करती है भी? कौन सी नदी होगी जो भूमध्य रेखा को दो बार पार करती है? तो ऑप्शन नंबर ए कांगो नदी भी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, क्वेश्चन नंबर फोर मैथ से रिलेटेड है, मैथ और रीजनिंग के लिए आपको अलग से क्लास दे देंगे। क्वेश्चन नंबर फाइव देखो भी, Haryana के अंदर जिलों की संख्या पूछ ली कितनी है, तो वर्तमान के अंदर अगर बात करें तो बाईस जिले हो जाएंगे। ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल राइट हो जाएगा। डॉक्टर नॉर्मन ई बोरलॉग को किस फसल पर कार्य करने पर नोबेल पुरस्कार दिया गया था भी? तो ऑप्शन नंबर सी गेहूं के ऊपर भी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, क्वेश्चन नंबर सेवन भी। क्वेश्चन नंबर सेवन क्या कहता है, खालिस्तान के उत्पादन के अंदर Haryana का प्रथम स्थान है भी, तो ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, मशरूम के उत्पादन के अंदर Haryana का प्रथम स्थान है। और ताजमहल का डिजाइन तैयार करने वाला वास्तुकार पूछ लिया कौन है। Next question very very important question, Taj Mahal का डिजाइन तैयार करने वाला वास्तुकार कौन था? तो ऑप्शन नंबर बी उस्ताद ईसा भी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Haryana का राजकीय पक्षी कौन सा है? तो option number C blank francolin यानी कि काला तितर भी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, क्वेश्चन नंबर टेन, फरवरी 2021 के अंदर जारी कस्टमर सेटिस्फिकेशन सर्वे में किस एयरपोर्ट को प्रथम स्थान प्राप्त हुआ है अभी फरवरी 2021 के अंदर? तो राइट आंसर हो जाएगा option number A Udaipur airport को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रीजनिंग से रिलेटेड बिल्कुल सिंपल से क्वेश्चन है, कुछ नहीं करना इसके अंदर। बी के बाद में आ रहा है सी, यानी कि एक गैप छोड़ दिया, बी के बाद में सी, फिर डी आ गया, ई के बाद में इसी प्रकार गैप अगर छोड़ेंगे, एक्स के बाद आता है वाई तो आ जाएगा जेड, ए के बाद छोड़ आएगा बी, बी के बाद सी को छोड़ेंगे तो आ जाएगा डी, ई को छोड़ेंगे तो एफ, यानी कि ऑप्शन नंबर कौन सा राइट हो गया, सी बी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बीस का स्क्वायर किया तो चार सौ हो गया, किसका स्क्वायर करेंगे चार सौ चौरासी होगा, तो बाईस का स्क्वायर करने पर कितना हो जाएगा, वर्ग करने पर चार सौ चौरासी, तो ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, क्वेश्चन नंबर थर्टीन क्या कहता है अभी, ग्रीनिंग ऑफ Haryana कार्यक्रम किससे संबंधित है? ग्रीनिंग ऑफ Haryana कार्यक्रम किससे संबंधित है? तो वृक्षारोपण से भी। ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, अनंगपुर बांध Haryana के किस जिले के अंदर स्थित है? अभी अनंगपुर बांध Haryana के किस जिले के अंदर स्थित है? तो फरीदाबाद जिले के अंदर। ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा अभी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन भी, कौन सी नदी है जो उत्तर प्रदेश से अलग करते हुए पूर्वी सीमा को निर्धारित करती है? तो ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा अभी यमुना नदी।
निम्नलिखित में से किसका संबंध आज़ाद हिंद फौज से नहीं था भी? आज़ाद हिंद फौज से नहीं था तो भगत सिंह का संबंध नहीं था। ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, क्वेश्चन नंबर एटीन क्या कहता है अभी? Haryana का पुरातन नाम Haryana नामक उद्भव किसके अंदर पाया गया है? तो ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा ऋग्वेद के अंदर भी। नेक्स्ट क्वेश्चन मैथ से रिलेटेड है और क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी देखो भी, पिछले Practice Set के अंदर इस टाइप का क्वेश्चन करवाया था आपको। Haryana के अंदर दूसरी बार राष्ट्रपति शासन पूछ लिया। अब तक Haryana के अंदर तीन बार राष्ट्रपति शासन लागू हो चुके हैं। दूसरी बार राष्ट्रपति शासन पूछा है तो ऑप्शन नंबर हो जाएगा राइट ए बी, तीस अप्रैल उन्नीस सौ सतहत्तर को भी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन भी, एक परमाणु के अंदर तीन आधारभूत अवयव होते हैं, यानी परमाणु के अंदर एक प्रोटॉन होता है, एक न्यूट्रॉन और एक इलेक्ट्रॉन, यानी कि ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। जनवरी 2021 के अंदर ऑनलाइन राज्य स्तरीय बाल महोत्सव का आयोजन किस राज्य ने किया था? अभी जनवरी 2021 के अंदर ऑनलाइन राज्य स्तरीय बाल महोत्सव का आयोजन किस राज्य ने किया था? तो ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, Haryana राज्य ने भी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Haryana में बच्चों की स्थिति को सुधारने के लिए कौन सी योजना या परियोजना शुरू की गई थी बच्चों की स्थिति को सुधारने के लिए? तो एकीकृत बाल विकास परियोजना, ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा भाई। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर, और इस क्लास की pdf आपको टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगी, जिसका लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर भी। जीन युग्मों में नहीं पाए जाते, जीन युग्मों में या पेयर के अंदर या जोड़ों के अंदर नहीं पाए जाते, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा युग्मकों के भी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव, वर्तमान मुख्यमंत्री कौन है? तो मनोहर लाल खट्टर है भी। आकाशवाणी रोहतक की स्थापना कब हुई थी? वेरी वेरी IMPORTANT क्वेश्चन, और एग्जाम के अंदर कहीं ना कहीं इस टाइप के क्वेश्चन HSSC हर बार देती है भी। आकाशवाणी रोहतक की स्थापना पूछ ली तो आठ मई उन्नीस सौ छिहत्तर को हुई थी, ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। ब्रह्म सरोवर तीर्थ किस स्थान भी? Haryana के अंदर ब्रह्म सरोवर तीर्थ किस स्थान के ऊपर है? तो ऑप्शन नंबर बी कुरुक्षेत्र के अंदर भी। कौन सा मौर्य वंश का अंग नहीं था भी? मौर्य वंश का अंग नहीं था, इस ऑप्शन के अगर बात करें तो राइट आंसर हो जाएगा अजात शत्रु भी, मौर्य वंश के संबंध नहीं रखते थे भी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन मैथ से रिलेटेड है, question number thirty, thirty one, thirty two देखो भी, और इसके मैथ और रीजनिंग के क्वेश्चन है, इसके बाद में आपकी क्लास मैथ और रीजनिंग की कवर करवा दी जाएगी। इलेवन Practice Set मैथ और रीजनिंग के कवर करवा दिए भी आपको, अगर वो नहीं देखें तो उनके लिंक आपको वीडियो डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर या फिर चैनल के ऊपर प्ले लिस्ट बना के दे रखी है। पूछ के लिए भी कौन सा कथन है वो गलत है भी, तो हिसार की स्थापना थी वो की थी फिरोज शाह तुगलक ने, बिल्कुल राइट है भी, हिसार की स्थापना फिरोज शाह तुगलक ने की थी।
आगे क्या है, फरीदाबाद के संस्थापक कौन थे? तो शेख फरीद थे। रेवाड़ी की संस्थापना राजा रेवत ने की थी, तो सिरसा के संस्थापक राजा सारस नहीं थे। तो ऑप्शन नंबर डी क्या हो जाएगा अभी? गलत हो जाएगा। न्यूटन की गति का पहला नियम है वो क्या चीज़ दर्शाता है अभी? तो न्यूटन की जो गति का पहला नियम है वो दर्शाता है जड़त्व को भी। ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। हर्षवर्धन के द्वारा राजा शासित थानेसर आसपास क्षेत्र, यानी कि थानेसर के आसपास का क्षेत्र कौन सा हो जाएगा? कुरुक्षेत्र हो जाएगा। ऑप्शन नंबर ए, राजा हर्षवर्धन की हरियाणा के अंदर थानेसर राजधानी भी थी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो थर्टी फाइव भी, महेंद्रगढ़ के प्रसिद्ध किले का नाम अठारह सौ इकसठ के अंदर किसके नाम पर रखा गया था भी? महेंद्रगढ़ के प्रसिद्ध किले का नाम अठारह सौ इकसठ के अंदर किसके नाम पर रखा गया था? तो इन ऑप्शन के अकॉर्डिंग कोई भी नहीं है, तो अपना राइट आंसर को कमेंट बॉक्स के अंदर जरूर करके बताना, महेंद्रगढ़ के प्रसिद्ध किले का नाम किसके नाम पर रखा गया था भी। नेक्स्ट क्वेश्चन है थर्टी सिक्स भी, कोई फर्म है उसके अंदर रुपए एक हज़ार मूल्य के शेयर सीधे व्यक्तियों को बेचती है तो इसका प्रभाव किसके ऊपर पड़ेगा, यानी कि जीडी के ऊपर या राष्ट्रीय आय के ऊपर। अगर थर्टी सिक्स की अगर बात करें तो सकल राष्ट्रीय उत्पाद पर इसका कोई भी प्रभाव नहीं पड़ेगा भी। ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन भी, हरियाणा राज्य के अंदर पंचायती राज अधिनियम कब लागू किया था? Very very important question, Panchayati Raj अधिनियम कब लागू किया गया था? तो राइट आंसर हो जाएगा बाईस अप्रैल उन्नीस सौ चौरानवे को भी। ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है थर्टी एट भी, उत्कृष्ट धातु को घोलने के लिए किसका प्रयोग किया जाता है? भी उत्कृष्ट धातु को घोलने के लिए किसका प्रयोग किया जाता है? तो अम्ल राज का, यानी कि सल्फ्यूरिक अम्ल का। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन देखो भी क्या कहता है क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन, हरियाणा राज्य कब अस्तित्व के अंदर आया था? हरियाणा की स्थापना हुई थी भी एक नवंबर उन्नीस सौ छियासठ को। उस समय हरियाणा के अंदर कितने जिले थे? सात जिले थे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो भी, क्वेश्चन नंबर फोर्टी वन, हरेडा के माध्यम से विकसित करने की नोडल एजेंसी क्या कहलाती है? यानी कि गैर पारंपरिक। तो ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है लोकसभा से रिलेटेड, लोकसभा के लिए चुनाव लड़ने के लिए इच्छुक व्यक्ति की कम से कम आयु कितनी होनी चाहिए? तो ऑप्शन नंबर बी पच्चीस वर्ष भी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो भी, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन और सिंपल सा क्वेश्चन है, हरियाणा व पंजाब की संयुक्त राजधानी पूछ ली, कौन सी हो जाएगी? चंडीगढ़ भी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, कौन सा एक सर्च इंजन है? सर्च इंजन यानी कि जैसे गूगल है तो हो जाएगा राइट आंसर भी ऑप्शन नंबर ए याहू है। बाकी रैम है, रैम की फुल फॉर्म क्या हो जाएगी? रैंडम एक्सेस मेमोरी भी। एल ए एन की फुल फॉर्म क्या हो जाएगी? लोकल एरिया नेटवर्क। कमेंट करके बताना पी आर ओ एम की फुल फॉर्म क्या होगी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, शहद में मुख्यतः होते हैं भी, शहद के अंदर सबसे ज़्यादा क्या होती है भी? कार्बोहाइड्रेट पाई जाती है। ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो भी, क्वेश्चन नेक्स्ट क्वेश्चन है मैथ से रिलेटेड, क्वेश्चन नंबर फोर्टी एट देखो भी, भारत किसका सदस्य नहीं है? भारत जी ट्वेंटी का सदस्य तो है, सार्क का भी है, यूएन का भी है, यानी कि जी एट का वर्तमान में, यानी कि ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल राइट हो जाएगा भी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, क्वेश्चन नंबर फोर्टी नाइन, वर्ड डॉक्यूमेंट में वेब ब्रेक इंसर्ट करने के लिए निम्न में से कौन से विकल्प का प्रयोग किया जाएगा? तो इंसर्ट एंड ब्रेक का ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल राइट हो जाएगा भी। Next question very very important question, Vardhan वंश से है। वर्धन वंश का उदय हरियाणा में कहाँ पर हुआ था? स्थानेश्वर, इसका नाम बदलकर क्या कर दिया? थानेसर भी, यानी कि प्रभाकर वर्धन थे वर्धन वंश के शक्तिशाली राजा भी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, क्वेश्चन नंबर 52 भी, चाइना मैन शब्द का प्रयोग किस खेल में किया गया? चाइना मैन शब्द का प्रयोग किस खेल के अंदर किया गया? तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, क्रिकेट के अंदर भी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, और इसके मैथ और रीजनिंग के क्वेश्चन है, आपको अलग से क्लास दे देंगे। और अगर Practice Set नंबर 11 नहीं देखा है मैथ और रीजनिंग से रिलेटेड तो उसका लिंक वीडियो डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर है या फिर चैनल के ऊपर करवा रखा है अभी, एक बार जाकर क्लास को चेक कर लें। सांपों की विष ग्रंथियां किसके सदृश होती हैं? सांपों की विष ग्रंथियां किसके सदृश होती हैं? तो कशेरुकाओं की लार ग्रंथियां भी। ऑप्शन नंबर डी क्या हो जाएगा? बिल्कुल राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने प्रधानमंत्री आवास योजना के तहत किसको सर्वश्रेष्ठ मकान निर्माण का अवार्ड दिया है, यानी कि कौन से जिले को दिया है? तो कुरुक्षेत्र को। ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा भी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, करंट अफेयर से रिलेटेड क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस राज्य के मुख्यमंत्री 22 फरवरी 2021 को अपना त्याग पत्र उप राज्यपाल को सौंप दिया? तो कौन थे भी? पांडिचेरी के। ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है साइंस से रिलेटेड, अवतल लेंस हमेशा किस प्रकार का प्रतिबिंब बनाता है? भी अवतल लेंस हमेशा किस प्रकार का प्रतिबिंब बनाता है? तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, आभासी प्रतिबिंब भी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 61 भी, खिलाफत आंदोलन का हरियाणा में विरोध किसने किया था? यानी कि साइमन कमीशन के दौरान हुआ था या फिर असहयोग आंदोलन के दौरान? तो इसके अंदर बात करें तो राइट आंसर हो जाएगा अभी खिलाफत समितियों की स्थापना करके खिलाफत आंदोलन का हरियाणा के अंदर विरोध किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लंदन ओलंपिक खेलों के अंदर पहलवान योगेश्वर दत्त ने कौन सा पदक जीता? तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, कांस्य पदक भी। ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, क्वेश्चन नंबर 63 भी, हमारे राष्ट्रीय चिन्ह के नीचे आदर्श वाक्य में क्या लिखा है? तो सत्यमेव जयते लिखा भी। ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, क्वेश्चन नंबर 64 भी, यूनिक्स ऑपरेटिंग सिस्टम को आमतौर पर किस रूप में जाना जाता है? यूनिक्स ऑपरेटिंग सिस्टम को किस रूप के अंदर जाना जाता है? तो मल्टी यूजर ऑपरेटिंग सिस्टम। और इस टाइप का क्वेश्चन आपको पिछले Practice Set के अंदर भी देखने को जरूर मिला था भी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, क्वेश्चन नंबर 65 भी, हरियाणा के किस नगर के गौरवमान तथा सौंदर्य की चर्चा चीनी यात्री हैनसांग द्वारा लिखित पुस्तक, यानी कि हैनसांग के द्वारा कौन सी पुस्तक है और कहाँ पर लिखी गई है, यानी कि कौन से संबंध बताती है भी, यानी कि थानेसर का संबंध बताती है। और थानेसर कहाँ पर है? हरियाणा के अंदर, कुरुक्षेत्र के अंदर। और चीनी यात्री हैनसांग की पुस्तक कमेंट बॉक्स के अंदर बताओ कौन सी थी।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखो भी, नेक्स्ट क्वेश्चन मैथ से रिलेटेड है। क्वेश्चन नंबर सिक्सटी सेवन भी वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, कोशिकाओं के अध्ययन से संबंधित जैविक की शाखा कहलाती है, यानी कि कोशिकाओं का अध्ययन क्या कहलाता है अभी? साइटोलॉजी। ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। हरियाणा के किस नगर के अंदर सबसे बड़ा पशुधन फार्म है? हरियाणा के किस नगर के अंदर या किस जिले के अंदर भी सबसे बड़ा पशुधन फार्म है? तो हिसार के अंदर भी। ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वर्ड प्रोसेसिंग का एप्लीकेशन प्रोग्राम पूछ लिया कौन सा भी, वर्ड प्रोसेसिंग का एप्लीकेशन प्रोग्राम कौन सा है? तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी भी वर्ड स्टार। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इस साइड है मिश्र धातु और इस साइड है इसके संगठक, यानी कि इसके अंदर बताना भी कौन सी मिश्र धातु से बना हुआ है, यानी कि ये कांसा हो गया तो कांसा बना हुआ है भी तांबा और टिन से, पीतल है वो तांबा जिंक से, जर्मन सिल्वर है तांबा जिंक और निकल से, और मुद्रण टाइप धातु है ये होगी सीसा एंटीमनी टिन, यानी कि राइट आंसर हो जाएगा इसके अंदर option number B D. Next question देखो, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, और इस टाइप का क्वेश्चन कहीं ना कहीं एग्जाम के अंदर हंड्रेड परसेंट देखने को मिलता है अभी। कितने किलोबाइट से एक मेगाबाइट बनता है? तो एक हज़ार चौबीस किलोबाइट से एक मेगाबाइट बनता है अभी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, क्वेश्चन नंबर सेवेंटी टू क्या कहता है अभी, डोल ड्रम कटिबंध कहाँ स्थित है? अभी डोल ड्रम कटिबंध कहाँ पर स्थित है? तो भूमध्य रेखा के पास भी। ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। होम ग्रुप्स के माध्यम से नेटवर्किंग में सुधार किस विंडोज में किया जाता है? Question number seventy three, home groups के माध्यम से नेटवर्किंग में सुधार किस विंडोज के दौरान किया जाता है? तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यानी कि विंडोज सेवन भी। ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। इसके अंदर बताना है अभी, इस साइड है टिटनस, टीबी, मलेरिया, स्कर्वी, और बताना क्या है अभी किसका मेल सही है? तो मलेरिया, क्लोरोक्वीन भी। ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 1526 के अंदर हरियाणा के किस स्थान पर बाबर और इब्राहिम लोदी के बीच युद्ध हुआ? तो सभी को पता है अभी पानीपत का प्रथम युद्ध हुआ था 1526 के अंदर, पानीपत का दूसरा युद्ध हुआ था 1556 के अंदर, और तीसरा युद्ध हुआ था 1761 के अंदर अहमद शाह अब्दाली और मराठों के बीच भी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, नमी की या आर्द्रता की पूछ ले भी, नमी की कमी किसमें मापी जाती है? तो राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर डी भी हाइग्रोमीटर के अंदर। और टेम्परेचर को मापने के लिए थर्मामीटर का प्रयोग किया जाता है, दूध की मापना के लिए लैक्टोमीटर भी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, क्वेश्चन नंबर 78, ये सारे मैथ और रीजनिंग के क्वेश्चन है अभी, इसके लिए मैं आपको अलग से क्लास दे दूंगा। हृदय वंचित है, question number 80 very very important question है। हृदय वंचित है यानी कि कौन सी पेशी है? तो ऐच्छिक पेशी से भी। ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 81 है, भारत का वह राज्य कौन सा है या कौन सा था जहां पंचायत चुनाव के अंदर ईवीएम यानी कि ईवीएम की फुल फॉर्म क्या होगी? इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन भी ईवीएम की फुल फॉर्म होगी, जिसका पहली बार प्रयोग किया गया था तो Haryana के अंदर। ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, क्वेश्चन नंबर 82 बी, कोशिका किसके कारण सफीती हो जाती है? कोशिका किसके कारण सफीती हो जाती है? तो राइट आंसर हो जाएगा अतः परासरण के कारण। ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है भी फुल फॉर्म से, आपके सीईटी के एग्जाम के अंदर एक फुल फॉर्म आपको देखने को जरूर मिलेगी, एनएचआरसी का अभिप्राय या फुल फॉर्म पूछ ली, एनएचआरसी की फुल फॉर्म क्या होगी? तो राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर डी भी, नेशनल ह्यूमन राइट्स कमीशन भी। क्वेश्चन नंबर 84, कंप्यूटर को ठीक ढंग से स्विच ऑफ करने के तरीके को क्या कहते हैं? कंप्यूटर को ठीक ढंग से स्विच ऑफ करने को तरीके को क्या कहते हैं? तो शट डाउन भी बोल सकते हैं, टर्न ऑफ भी बोल सकते हो, स्विच ऑफ भी बोल सकते हो, यानी कि right answer option number D correct हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक आत्मकथा से रिलेटेड भी आपको क्वेश्चन देखने को जरूर मिलेगा, आत्मकथा होगी या बुक्स इसके ऑथर, तो इससे 100% एक क्वेश्चन देखने को मिलेगा भी। माई अनफॉरगेटेबल मेमोरीज किसकी आत्मकथा है भी? तो ऑप्शन नंबर सी ममता बनर्जी की भी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, क्वेश्चन नंबर 86 भी, एक समान गति वाला पिंड, एक समान गति वाला पिंड क्या होगा? एक समान गति वाला पिंड हो जाएगा right answer option number A भी, त्वरित नहीं होता। Next question very very important question, और यही क्वेश्चन आपको पिछले दो तीन क्वेश्चन से पहले भी देखने को मिला था भी, कंप्यूटर को शट डाउन करने का प्रोसेस किसके अंतर्गत आता है? तो टर्न ऑफ हो या शट डाउन हो, एक ही चीज। ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अगर क्लास अच्छी लगे तो एक बार लाइक कर दें भी, आपका एक लाइक कहीं ना कहीं हर बार नेक्स्ट वीडियो के लिए मोटिवेशन देता है, और क्लास को ज़्यादा से ज़्यादा प्लीज़ शेयर करें। क्वेश्चन नंबर 88 क्या कहता है भी, पक्षी और चमगादड़ उड़ते हैं, चमगादड़ पक्षी से किस प्रकार भिन्न हो जाएगा भी? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन भी, बायोलॉजी से वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। पक्षी और चमगादड़ उड़ते हैं, बट चमगादड़ पक्षी से किस प्रकार भिन्न हो जाएंगे, क्योंकि दोनों ही उड़ने वाले हैं, तो राइट आंसर हो जाएगा हमारा इसके अंदर भी ऑप्शन नंबर बी भी, मद यानी कि डायाफ्राम के कारण, उसके मध्यपट के कारण भी। क्वेश्चन नंबर 89 क्या कहता है, नदी का अपरदन सबसे अधिक होता है भी, नदी का अपरदन सबसे अधिक होगा जहां पर क्या होगी भी, डाल होगी वो नदी का पानी यानी कि प्रवाह उसका क्या होगा भी, तेज होगा। ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। एक्सेल से रिलेटेड क्वेश्चन है अभी क्वेश्चन नंबर 90, यानी कि इसको फार्मूले का प्रयोग करके कैंसिल आउट करके काट देंगे भी, फोर दूनी आठ यानी चार दूनी आठ होता है, दस की दो से गुणा कर लेंगे बीस, बीस और बीस की गुणा करेंगे तो चार सौ भी, फोर हंड्रेड राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, क्वेश्चन नंबर 91 भी, out of the four alternative choose one which, यानी वाक्यांश के लिए एक शब्द भी, liable to be easily broken यानी कि जो आसानी से टूट जाता है, तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी भी ब्रिटल। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, choose the alternative which best expression meaning idioms and proverbs से, मुहावरे और लोकोक्तियों से, जो अंडरलाइन वर्ड किया हुआ है यानी कि ही इज सेल्ड डे से भी, सेल्ड डे का राइट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो जाएगा यहाँ पर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो भी, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है, choose the correct option that near meaning, यानी कि अंडरलाइन वर्ड किया हुआ उसका नज़दीक का मीनिंग बताना, ए लिव भी इसका बताना है हमें नियर मीनिंग। तो राइट आंसर की अगर बात करें तो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी भी अवेयर ऑफ, यानी कि जागरूक रहना। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, क्वेश्चन नंबर 94 भी एरर बतानी है, कौन सी एरर होगी, तो इसके अंदर ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, he waved as a bye bye भी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो भी क्वेश्चन नंबर 95, और इसके बाद करेंगे हम हिंदी के कुछ क्वेश्चन भी। क्वेश्चन नंबर 95 क्या कहता है, one of the gift of the independence is the awakening of the women our country, यानी कि इसको शब्दकोश के अनुसार जचाएंगे तो क्या हो जाएगा हमारा right answer option number D हो जाएगा अभी, ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हिंदी से रिलेटेड विलोम शब्द भी, विलोम शब्द बताना है उन मिलन का, उन मिलन का विलोम शब्द यानी कि इसका अपोजिट क्या होगा, तो 96 की अगर बात करें ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा नी मिलन भी। नेक्स्ट क्वेश्चन है अशुद्ध वाक्य कौन सा होगा, इस समय 4 बजे बिल्कुल करेक्ट है भी, प्रत्येक को 5-5 रुपए दीजिए बिल्कुल करेक्ट है, वह इस वर्ष तक अमेरिका में रहा बिल्कुल ठीक है, श्री कृष्ण के अनेकों नाम है, ये चीज़ क्या हो जाएगी भी अशुद्ध वाक्य हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, दरवाजे पर कोई है, वाक्य में कोई क्या होगा भी, या निश्चय अनिश्चय विशेषण सर्वनाम। तो राइट आंसर की अगर बात करें तो यानी कि कोई, यानी कि पूरा कन्फर्म नहीं है कोई, तो अनिश्चय वाचक सर्वनाम हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो 99 भी, सिंदूरमी की उचित संधि पूछ ली, सिंदूरमी की उचित संधि क्या होगी। 99 की अगर बात करें तो Sindhu plus Urmi option number B बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। और आज की क्लास का लास्ट क्वेश्चन, चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, और अगर क्लास अच्छी लगे तो लाइक करें भी, आपका एक लाइक कहीं ना कहीं हर बार नेक्स्ट वीडियो के लिए मोटिवेशन देता है। तो आज की क्लास का लास्ट क्वेश्चन क्या कहता है, आंखें चार होना उचित अर्थ, यानी आंखें चार होना तो एक मतलब का क्या हो गया अभी, ऑप्शन नंबर ए प्यार होना। तो आज की क्लास में आपको इतने मोस्ट IMPORTANT QUESTION करवाए, और इस क्लास की pdf आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगी, जिसका लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर है। और टेलीग्राम चैनल पर आपको डेली क्विज भी करवाई जाती है, उसका लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर है। अगर लिंक काम नहीं कर रहा है तो टेलीग्राम में जाकर भी Crack Exam purvi सर्च करो। तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर, तब तक के लिए धन्यवाद।